Hello students, welcome to Initiation of Physics. Imagine, invent, inspire. Let's start it.
Syllabus में से रिड्यूस हो चुके हैं। लेकिन ये जो अभी लाया हूं मैं वीडियो, आपका बुक साथ में लेकर लाया हूं ताकि आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाए कि कौन कौन से टॉपिक है जो आपके फिजिक्स में से रिड्यूस हो चुके हैं। वैसे देखिए, ये बहुत अच्छी बात है कि क्योंकि जो एजुकेशन बोर्ड ने, हमारे एजुकेशन महाराष्ट्र ऑफ एजुकेशन के बोर्ड ने ये जो डिसीजन लिया है बहुत अच्छा डिसीजन लिया है, ताकि जो स्टूडेंट्स अभी प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर स्टेट बोर्ड एग्जामिनेशन, तो उनके लिए बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है ये। ओके, उनके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। वो इमेजिन भी नहीं कर पाएंगे कि इतने सारे टॉपिक्स यहाँ से उन्होंने रिड्यूस किए हैं, यहाँ से उन्होंने निकाल दिए गए हैं। बस जो ईयर है academic ईयर वो याद रखना चाहिए आपको, 2020 टू 2021 ये जो ईयर है, अभी इस साल का जो ईयर है, उसी ईयर के लिए इन्होंने क्या किया है, वहां से सिलेबस को निकाल दिया है। अब ये कुछ पॉइंट्स मैं अभी को बताने जा रहा हूं, तो वो बस इस साल के लिए जो 12th class के लिए स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उन 12th class students के लिए ही है और किसी के लिए भी नहीं है जो इस बार जो एग्जाम देने वाले 12th के लिए। और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा टॉपिक्स यहाँ से कट आउट किए, रिड्यूस किए गए, बहुत सारे टॉपिक्स यहाँ से डिलीट हो चुके हैं। आपको बहुत कम, बहुत ज़्यादा कम, आप सोच भी नहीं सकते कि इतने कम टॉपिक्स को आपको पढ़ना है और स्कोर करने में इतना आसानी हो जाएगी ना आपको, आप सोच भी नहीं पाओगे। ओके, तो अगर आप देखोगे कैसे पॉइंट्स, अगर आपने पहले वाला मेरा सेशन देखा होगा तो आपको ओवरऑल वहां पे पता चला होगा किस तरह से वहां पे पॉइंट जो है वो कट आउट हो चुके हैं। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, अभी जो अब मैं बताने जा रहा हूं, कुछ कुछ तो चैप्टर में से बस 4-5 ही पॉइंट बचे, सारे पॉइंट्स डिलीट कर दिए उन्होंने सारे। और हार्ड हार्ड जितने भी न्यू टॉपिक यहाँ पे ऐड किए गए थे, न्यू टॉपिक, ओके, वो न्यू टॉपिक सारे उन्होंने डिलीट कर चुके हैं। मतलब न्यू टॉपिक कुछ भी नहीं है आपके पास, न्यू टॉपिक ही नहीं है अभी, जो पुराने सिलेबस का था वही उन्होंने यहाँ पे रखा है। मतलब अगर आपको हेल्प हो, बस ये वीडियो उनके लिए जो स्टेट बोर्ड की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए, जो नीट और जेईई की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो नहीं है, क्योंकि उनका सिलेबस वैसे ही है, बस कुछ सम पॉइंट्स वहां पे कट आउट हो चुके हैं। अगर आप जानना चाहते हो कैसे यहाँ पे स्टेट बोर्ड के लिए उन्होंने कौन कौन से टॉपिक्स है जो डिलीट किए, तो please watch the video till the end. और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा मुझे मेहनत लगी है इसको बनाने के लिए, उसको देख देख के मैं इसको यहाँ पे कट आउट करने के लिए। सो प्लीज़ मेरी एक जेन्युइन रिक्वेस्ट है आपके लिए कि आपको क्या करना है, बस आपको सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और हो सके तो प्लीज़ शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी पता चले कि कौन कौन से टॉपिक है वहां से डिलीट हो चुके हैं, कौन कौन से टॉपिक है यहाँ से डिलीट हो चुके हैं। बस इतना सा करना। और पहले से मैं आपको thank you बोल रहा हूँ क्योंकि आपने इतना सारा अगर किया है तो उसको पहले से मैं आपको thank you बोल रहा हूँ। चलो मूव करते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। ओके, जितने सारे टॉपिक्स थे, होप जितने सारे टॉपिक्स थे, जितने सारे मुझे मतलब आपके जो एजुकेशन बोर्ड ने बताया गया है, उन सारे टॉपिक्स को मिला के मैं यहाँ पे आपके लिए पीडीएफ लाया हूँ। और ये पीडीएफ मतलब जो भी वीडियो है तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। आपको भी साथ में बुक रखना है, प्लीज वीडियो को पॉज करके बुक लेके आइए, और नहीं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, कोई यहाँ पे बड़ी बात नहीं है। ओके, तो सबसे पहले उन्होंने बताया है कि जो भी बॉक्सेस है, जितने भी सारे बॉक्सेस है, ओके, जितने भी सारे बॉक्सेस है वो बॉक्सेस उन्होंने कट कर दिए गए हैं। ओके, जितने भी सारे क्या है बॉक्स है, बॉक्स मतलब remember this, okay, remember this और Solved examples, ये दो छोड़ के, Solved examples ये दो छोड़ के बाकी सारे बॉक्स आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ भी बॉक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये दो छोड़ के आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप बाकी और कुछ भी पढ़ सकते हैं, बस ये दो छोड़। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए ये कट आउट हो चुका है, यहाँ पे कुछ भी क्वेश्चन नहीं आएगा आपको, इस टॉपिक से कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा आपको थ्योरी एग्जाम के लिए। अब आगे जो भी सारे पॉइंट्स है आपके लिए वो सारे पॉइंट्स वैसे के वैसे ही है, लेकिन जो अभी यहाँ पे do you know वाला आपको दिख रहा है, यहाँ पे हमने देखा था कि जिस तरह से जो एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन और अल्फा की जो डायरेक्शन है, एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन और अल्फा की जो डायरेक्शन है, उसके ऊपर एक क्वेश्चन भी था, ऑब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन भी था। ओके, किस तरह से दोनों की वेलोसिटी सेम रह सकती है या फिर डिफरेंट रह सकती है, क्यों रह सकती है, वो भी हमने देखा था। और यहाँ पे इसके ऊपर आपको क्वेश्चन नहीं है, इसके ऊपर आपको क्वेश्चन नहीं है, मतलब ये बॉक्स आपके लिए डिलीट हो चुका है। हो सकता है कि ये एग्जाम्पल पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि वो Solved examples है। आगे मूव करते हैं, जो एक्टिविटी दी गई है वो भी यहां से कट आउट हो चुके हैं, इसके ऊपर भी कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, नेक्स्ट जो आपके पास था do you know वाला ये सेशन, ओके, इस सेशन में जो था वो था, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आने वाला है, आपको ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। पहले ही बता रहा हूं मैं आपको कि ये उनके लिए है जो स्टेट बोर्ड के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनको स्टेट बोर्ड में ही अच्छे मार्क्स लाने हैं, तो उनके लिए ही ये सिलेबस है। और जितना बचा हुआ है कट आउट नहीं करते हुए जितना सारा बचा हुआ है आप क्या कर सकते हैं, वहां से वो जो बचा हुआ पार्ट है वहां से पढ़ सकते हो आप। ओके, और कुछ ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। वेल ऑफ डेथ आपके लिए है, वो टॉपिक डिलीट नहीं हो चुका है। ओके, Remember This वाला पॉइंट रहने वाला है, वो चेंज नहीं होगा। फिर यूज your brain वाला ये जो था टॉपिक वो कट हो चुका है, वहां पे क्वेश्चन नहीं पूछाएगा आपको। ओके, उसके बाद ये यूज your brain वाला था, उसके ऊपर भी क्वेश्चन आपको नहीं आएगा। Do you know जो टॉपिक है यहाँ पे आपको दिया गया है, जैसे total energy in conical pendulum is conserve, तो उसके ऊपर भी आपको एक क्वेश्चन नहीं है। एक्टिविटी जो है उसके ऊपर भी आपको क्वेश्चन नहीं है। ये एक्टिविटी है उसके ऊपर भी आपको कुछ क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा, मतलब ऑब्जेक्टिव नहीं पूछेगा। जनरली क्या होता है कि जो आपको बॉक्स में दिया गया है, जनरली जो भी बॉक्स में दिया जाता है उस बॉक्स के ऊपर आपको एक एमसीक्यू तो आता ही है। ओके, एमसीक्यू आता है, लेकिन क्या किया इन्होंने इस बार क्या किया इन्होंने, नो बॉक्सेस। ओके, कोई भी बॉक्स नहीं है, नो बॉक्सेस, और बॉक्स ही नहीं है तो बॉक्स के ऊपर का क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे आने वाला नहीं है, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। ओके, चलो नेक्स्ट आपको यहां से okay mass tied to string, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, ये कटआउट नहीं हो चुका है। लेकिन sphere of death, vertical vehicle on top of the convex bridge, okay, और ये जो टॉपिक, दो टॉपिक है आपके यहाँ से कटआउट हो चुके हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये पढ़ने की जरूरत नहीं, आप इसको स्किप कर सकते हैं। लेकिन बाकी जो भी टॉपिक है सर्कुलर मोशन के जितने सारे टॉपिक्स अभी तक है वो सारे टॉपिक्स पे आपके क्वेश्चन आएगा। Do you know, use your brain, इसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएगा, इसके ऊपर कोई नहीं क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। अब जो रोटेशनल मोशन जो टॉपिक है हमारे रोटेशनल डायनामिक्स का सेकंड पार्ट, तो उसके ऊपर का जो बॉक्सेस है वो बॉक्सेस सारे कैंसिल हो चुके हैं। Do you know, use your brain, do you know, use your brain वाले। लेकिन जो सबसे मेन टॉपिक था वो है रोलिंग मोशन। तो रोलिंग मोशन यहां से पूरी तरह से कट आउट हो चुका है। रोलिंग मोशन पे क्वेश्चन आने वाला नहीं है स्टेट बोर्ड के लिए, कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा रोलिंग मोशन से, ना डेरिवेशन ना ट्रांसलेशनल और रोटेशनल मोशन दोनों मिला के जो रोलिंग मोशन बनती है उसके ऊपर, ना डेरिवेशन ना वेलोसिटी इन रोलिंग मोशन, ना एक्सेलरेशन इन रोलिंग मोशन। और एक एमसीक्यू भी आपको यहाँ पे दिया गया है कि the ratio of kinetic energy, देखिए यहाँ पे translational kinetic energy, rotational kinetic energy and then we have here total energy, यहाँ पे देखिए आप। ओके, तो इसके ऊपर भी आपको कोई जो रेशो निकालना था, जैसे यहाँ पे रेशो निकाल के दिखाया गया है 3:2:5, तो ये रेशो पे कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, मतलब इस पे जो एमसीक्यू आने के चांसेस थे वो कैंसिल हो चुके हैं, वो क्या हो चुके हैं, कैंसिल हो चुके हैं। तो फर्स्ट चैप्टर का आपको समझ में आया होगा, होप सो कि आपको समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट जो सेकंड चैप्टर है हमारे पास फ्लूइड मैकेनिक्स, तो वो उसकी तरफ मूव करते हैं। तो फ्लूइड मैकेनिक्स में बहुत सारे टॉपिक्स कैंसिल किए, इतने सारे टॉपिक्स उन्होंने कैंसिल किए कि आप सोच भी नहीं सकते। फ्लूइड मैकेनिक्स का जो चैप्टर बहुत लेंथी चैप्टर हो रहा था उसको उन्होंने कॉम्प्रेस करके बहुत छोटा टॉपिक बना दिया है, बहुत ज्यादा छोटा टॉपिक बना दिया है। जैसे यहाँ पे can you recall, ये कैंसिल हो गया, इस पे ये जो ये पे do you know वाला भी कैंसिल हो चुका है। और उसके बाद जो है प्रेशर, तो ये प्रेशर वाले जितने भी टॉपिक्स है, ओके, प्रेशर वाले जितने भी टॉपिक्स है, ये वाला, ये वाला, Remember This वाला, यूज your brain, ये जो प्रेशर का यूनिट का टॉपिक है वो भी, या फिर pressure due to liquid column वो भी, ये कैंसिल हो चुका है, यहाँ से कुछ भी नहीं है। ओके, एब्सोल्यूट प्रेशर और गेज प्रेशर, ये भी टॉपिक आपको यहाँ पे नहीं है, कुछ भी नहीं है ये टॉपिक। ओके, ये टॉपिक कैंसिल हो चुका है, इस टॉपिक पे क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। ये प्रेशर वाला जो टॉपिक है, यहाँ पे प्रेशर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ओके, 2.3 वाला, तो पूरा 2.3 वाला जितना भी टॉपिक है प्रेशर वाला वो कैंसिल हो चुका है। उसके साथ साथ यहाँ पे उन्होंने देखिए ये हाइड्रोलिक पैराडॉक्स, ये भी प्रेशर है, पास्कल लॉ, ये भी प्रेशर का ही पॉइंट है, तो उन्होंने कैंसिल कर चुके हैं। यहाँ पे हाइड्रोलिक ब्रेक जो एप्लीकेशन ऑफ पास्कल लॉ है, हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाइड्रोलिक ब्रेक्स, तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है आपको थ्योरी में, तो उन्होंने ये भी कैंसिल कर चुका है, यहाँ पे क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे मेजरमेंट ऑफ प्रेशर के बहुत सारे मेजरमेंट आप कैसे कैसे कर सकते हैं, मर्क्यूरी बैरोमीटर है, उसके बाद हमारे पास ओपन ट्यूब मैनोमीटर है, मैनोमीटर है, ट्यूब है ना, तो ये सारा सब कुछ उन्होंने कैंसिल किया है। सरफेस टेंशन भी उन्होंने कैंसिल किया है टॉपिक वाला। अब बचेगा जो हमारे पास है वो molecular theory of surface tension, okay, do you know वाला ये भी कैंसिल हो चुका है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएगा। Molecular theory of surface tension, इसके ऊपर मतलब उन्होंने उसको रखा है, उसको डिलीट नहीं किया। ओके, आगे मूव करते हैं। अभी जो डिलीट हो चुका है वो है ये वाला यूज your brain वाला, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। एमसीक्यू आ सकता था, पॉसिबिलिटी थी उसकी, तो वो नहीं आएगा। ट्राई this वाला ये भी नहीं आएगा। Okay <coughs> sorry, angle of contact, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, do you know वाले, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। आगे आगे मूव करते हो तो उन्होंने और एक टॉपिक जो बहुत बड़ा टॉपिक है उसको भी उन्होंने कैंसिल किया, वो कंटिन्यूटी इक्वेशन वाला था। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये ब्रेन का टेजर था, जो आपका टेस्टिंग ब्रेन करने की टेस्टिंग है, उसके ऊपर भी एमसीक्यू आ सकता था, चांसेस थे, वो नहीं आएगा। कैपिलरी फॉल पे आएगा, कैपिलरी राइज पे आएगा। ओके, वो उन्होंने डिलीट नहीं किया, उसका डेरिवेशन और जो कोहेसिव फोर्स, एडहेसिव फोर्स, उसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, उसके ऊपर कुछ भी उन्होंने डिलीट नहीं किया। उसके बाद फ्लूइड में मोशन में, ओके, तो फ्लूइड मोशन में देखिए यहाँ पे बहुत सारा टॉपिक डिलीट किया उन्होंने फ्लूइड मोशन में। Can you tell activity cancel हो चुकी है। Okay, critical velocity Reynolds equation, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। ओके, ये मैंडेटरी नहीं है कि नहीं आ सकता, लेकिन ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो critical velocity and Reynolds number पे आ सकता है। यूज your brain और ये जो माइक्रोस्कोप व्यू ऑफ विस्कोसिटी, ये आपके ऊपर जो दिया गया है यहाँ पे बहुत बड़ा डेरिवेटिव, मतलब बोल सकते हैं कि आप यहाँ पे टॉपिक दिया गया है, उस टॉपिक पे आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ओके, उसके बाद जो हमारे पास है वो है ओके, देखिए हाँ, स्ट्रोक्स लॉ, स्ट्रोक्स लॉ पे क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि वो सिलेबस में है। टर्मिनल वेलोसिटी, उसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि वो भी सिलेबस में है। अब जो नेक्स्ट है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, ये टॉपिक डिलीट कर चुके हैं उन्होंने, ये टॉपिक पे कोई क्वेश्चन नहीं है। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी देखिए 48 49 पेज पूरा कैंसिल है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। 49 के बाद 50, इसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं है, मतलब ये बर्नौलीज इक्वेशन, इसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं, पूरा बर्नौलीज इक्वेशन जो भी था वो पूरा डिलीट हो चुका है यहाँ से आपके बुक में से, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा। यूज your brain और एप्लीकेशन ऑफ जो बर्नौलीज इक्वेशन है, ओके, तो बर्नौलीज की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, वो भी डिलीट हो चुके हैं। वर्किंग ऑफ ये देखिए ये बर्नौलीज इक्वेशन की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएंगे। Okay, blowing of the roof by stormy wind, stormy जब विंड आती है तो कैसे हमारा छत उड़ जाता है ना, तो वही यहाँ पे जो एप्लीकेशन है वो नहीं आएगा। और यहाँ पे चैप्टर खत्म हो चुका है। ओके, ओवरलुक तो हमने की थी अच्छे से, और यहाँ पे चैप्टर हमारा खत्म हो रहा है। जिस तरह से हम देख रहे हैं आप यहाँ पे ये बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे पेज यहाँ से आपको कट आउट कर चुके हैं।
नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है वो kinetic theory of gases and radiation. यहाँ से भी बहुत सारे टॉपिक भी यहाँ डिलीट किए हैं। Can you tell वाला कैंसिल हो चुका है, इक्वेशन ऑफ स्टेट कैंसिल हो चुका है, बिहेवियर ऑफ गैस कैंसिल है। ओके, बिहेवियर ऑफ गैस के साथ आइडियल गैस रियल गैस वो भी कैंसिल है। उसके बाद मीन फ्री पाथ वाला भी डेरिवेशन था, साथ साथ उसका एक्सप्लेनेशन है वो भी कैंसिल हो चुका है। इसके ऊपर जो क्वेश्चन आएगा वो भी कैंसिल है। ये जो टॉप आपको दिया गया बॉक्स मीन फ्री पाथ का, उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं है। हाँ, प्रेशर ऑफ आइडियल गैस वो सिलेबस में है, उसको डिलीट नहीं किया, उसको उन्होंने वैसे ही रखा है। फॉर 2021 के लिए, जो इस साल जो 12th की एग्जाम देना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा डिसीजन है इनका, क्योंकि ये इन्होंने अगर नहीं करते तो आपको टाइम इतना कम मिला है तो आप पढ़ नहीं पाओगे, क्योंकि क्लासेस बंद है, ट्यूशन बंद है, साथ साथ अपना कॉलेज भी बंद है। तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा उन्होंने बेनिफिट मिला है आपको, तो यहाँ पे बहुत सारे सिलेबस कट आउट हो चुके हैं। Do you know distribution of speed and molecules, ये भी टॉपिक यहाँ पे खत्म हो चुका है, मतलब यहाँ पे आपको क्वेश्चन नहीं आएगा। साथ ही साथ equation of equipartition of energy, ये नया टॉपिक ऐड किया था इन्होंने, पिछले साल नहीं था, तो यहाँ पे भी आपको क्वेश्चन आने वाला नहीं है, यहाँ पे कोई क्वेश्चन आपको आएगा नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि इस टॉपिक पे, मतलब ये टॉपिक आपके सिलेबस में से 2021 के लिए डिलीट हो चुका है। ओके, चलो आगे, ये देखिए ये पेज भी कैंसिल हो, पूरी तरह से कैंसिल है। हाँ, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी वैसे ही है, मेयर्स रिलेशन है वो वैसे ही है, वो डिलीट नहीं हो चुका है। ओके, मोनोएटॉमिक जो गैसेस थे वो भी वैसे ही है, डायटोमिक गैसेस है वो भी वैसे है। ये do you know और can you recall वाला कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। पॉलीएटॉमिक गैसेस वाला वैसे ही है। Absorption, reflection and the transmission of heat energy, वो भी वैसे ही टॉपिक है, आपने इसका 11th में से थोड़ा थोड़ा पढ़ा होगा तो वो टॉपिक आपको हार्ड नहीं जाएगा। ओके, कोएफिशिएंट के ऊपर क्वेश्चन आता है, रिपीटेडली क्वेश्चन है इसके ऊपर। ओके, कोएफिशिएंट निकालने के लिए A plus R plus PR, जो भी ट्रांसमिशन हो रहा है, जो भी पार्शियल रिफ्लेक्शन हो रहा है, उसके ऊपर एक मतलब जो हम कोएफिशिएंट निकालते हैं एब्जॉर्प्शन जिसका, तो उसके ऊपर एक क्वेश्चन आता है ऑब्जेक्टिव के लिए। ओके, तो यहाँ पे परफेक्टली ब्लैक बॉडी है, आपको वैसे ही सिलेबस में वो डिलीट नहीं है, परफेक्टली ब्लैक बॉडी पे क्वेश्चन आ सकता है। Emission of heat and radiation वो भी आपके सिलेबस में है, उसको चेंज नहीं किया। Okay, coefficient of emission of emissivity वो भी है। क्रिस्टॉफ लॉ भी आपके टॉपिक में वैसे ही है, क्रिस्टॉफ लॉ को उन्होंने निकाला नहीं है। Spectral distribution of black body radiation वो भी टॉपिक में है, वो भी उन्होंने डिलीट नहीं किया, वो भी आपके पूरे टॉपिक में है। ये जो आपके पास हरा वाला बॉक्स है वो do you know वाला उन्होंने कैंसिल किया है। Can you tell वाला भी कैंसिल है। स्टीफन्स और बोल्ट्जमैन जो लॉ ऑफ रेडिएशन का R is direct proportional to temperature raised to power 4, okay, तो वो टॉपिक वैसे ही है, उन्होंने वहां पे कट आउट नहीं किया है। और इसके बाद ये चैप्टर खत्म हो जाता है आपका। तो इतने सारे यहाँ से टॉपिक खत्म हो चुके हैं। अब जो नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास यहाँ पे है वो है थर्मोडायनामिक्स। थर्मोडायनामिक्स के जो हार्ड हार्ड टॉपिक्स है उन्होंने वहां से कैंसिल की है। आप बोल सकते हैं कि इजी बनाने के लिए हो सकता है, या फिर आपको हार्ड ना जाए तो, या फिर ऐसे हो सकता है कि आपका स्कोरिंग बूस्टर हो, क्योंकि आपका जो मनोबल है वो बढ़ाने के लिए भी उन्होंने हो सकता है कि सिलेबस कम किया है। या फिर ऐसे भी हो सकता है कि जो students only for theory preparation कर रहे हैं, जिनके पास, जिन्होंने ट्यूशन्स नहीं लगाए, जिन्होंने कहीं पे भी अपना कुछ भी उन्होंने तैयारी नहीं की है जिन्होंने, तो उनके लिए बेस्ट ये है कि उन्होंने मतलब ये बनाया है कि सिलेबस कट आउट किया है। ओके, तो यही सिलेबस मैं आपके लिए पूरे सिलेबस लेके आ रहा हूँ, तो आपको बुक लेके वहाँ पे टिक करना है और साथ ही साथ एक छोटा सा काम करना है, आपको शेयर करना है। ओके, तो यहाँ पे थर्मल इक्विलिब्रियम वैसे के वैसे ही है, तो यहाँ पे कैन्यूटेल जीरोथ लॉ का भी आपको वैसे के वैसे ही है। तो यहाँ पे छोटे छोटे जो पॉइंट्स दिए गए आपको, वो आपको प्लीज एक बार रीड करना है, क्योंकि इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव आ सकता है, इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव आ सकता है। तो प्लीज एक बार जरूर हो सके तो रीड करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये टॉपिक आपको 1 मार्क या फिर 2 मार्क देके जा सकते हैं। ओके, 1 मार्क या फिर 2 मार्क देके जा सकते हैं, it will help you. Okay, ये जो है ना आपको हेल्प करेंगे। ये हेल्प क्यों करेंगे आपको, क्योंकि ऑब्जेक्ट में इसके ऊपर एक क्वेश्चन आ सकता है, आपने 10th class में इसका एक्सपीरियंस किया होगा। ओके, हीट इंटरनल एनर्जी और जो वर्क है उसको वैसे ही रखा है, उन्होंने चेंज नहीं किया है, उनको वो टॉपिक आपको डिलीट नहीं किया, वो टॉपिक वैसे का वैसा ही है। ओके, उसके बाद उन्होंने जो डिलीट किया है यहाँ पे, जो थोड़ा आगे आगे जाके भी जो डिलीट किया है उन्होंने वो, उसके बाद हमारे पास फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स वैसे ही है। ओके, कैन्यूटेल वाला जो एग्जांपल था यहाँ पे वो कट आउट हो चुका है। उसके बाद फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स जो है वो वैसे ही है, वो चेंज नहीं हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे कैन्यूटेल वाला जो था वो कैंसिल हो चुका है। प्रॉब्लम आपको करना है क्योंकि प्रॉब्लम के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, किस तरह से आ सकता है वो हम देखेंगे जब चैप्टर मैं आपके लिए लाऊंगा तब। उसके बाद थर्मोडायनामिक्स <coughs> स्टेट वेरिएबल्स वो टॉपिक वैसे ही है, थर्मोडायनामिक्स इक्विलिब्रियम पॉइंट वो वैसे भी है, उनको उसको कट नहीं किया, जो एक्टिविटी दी गई थी वो भी कैंसिल हो चुके हैं यहाँ पे। ओके, उसके बाद जो टॉपिक है हमारे पास वो जो थर्मोडायनामिक्स प्रोसेस वो भी वैसे ही है, उसके जो प्रोसेस है प्रेशर वॉल्यूम जो बहुत चेंज होते हैं, या फिर work during thermodynamics process किस तरह से वर्क चेंज होता है, वो टॉपिक भी वैसे के वैसे ही है। ये केमिस्ट्री में भी आता है और फिजिक्स में भी आता है, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करके देगा, दोनों तरफ भी आपको स्कोरिंग करके देगा, आपको प्रॉब्लम नहीं है। Okay, heat added during the thermodynamics वो भी है, वो भी टॉपिक आपको डिलीट नहीं किया गया है। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस है वो टॉपिक वैसे ही है। क्लासिफिकेशन ऑफ थर्मोडायनामिक प्रोसेस वो टॉपिक भी वैसे ही है, उन्होंने चेंज नहीं किया है। Assumption for discussion of thermodynamic process वो भी टॉपिक वैसे ही है, उन्होंने चेंज नहीं किया है। आइसोथर्मल प्रोसेस जो भी है, फिर थर्मोडायनामिक्स आइसोथर्मल प्रोसेस जो ग्राफ्स है इसके वेरियस ग्राफ्स है आइसोबारिक आइसोकोरिक के लिए, वो भी वैसे ही है, उन्होंने वो टॉपिक डिलीट नहीं किया है। ओके, अब जो डिलीट वाला टॉपिक है वो बहुत आगे है, क्योंकि थर्मोडायनामिक्स जो चैप्टर पहले से ही बड़ा है और हार्ड रहता है, तो उन्होंने वैसे ही रखा, क्योंकि देखिए इतने सारे टॉपिक डिलीट कर चुके हैं उन्होंने, तो कुछ एक टॉपिक जैसा रहना चाहिए ना जो हार्ड बना सके टॉपिक को, तो यहाँ पे हार्ड बनाने के लिए उन्होंने थर्मोडायनामिक्स टॉपिक को रखा हुआ है। साइक्लिक प्रोसेस वो भी टॉपिक वैसे ही है, फ्री एक्सपांशन वो भी टॉपिक वैसे ही है। अब जो है हीट हीट इंजन जो टॉपिक था, मतलब हीट इंजन जो भी टॉपिक है हीट इंजन का, वो सारा उन्होंने डिलीट कर चुका है। ओके, हीट इंजन पे आपको क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि ये टॉपिक यहाँ से पूरी तरह से डिलीट हो चुका है। साइकिल जो हीट इंजन का साइकिल है वो भी डिलीट हो चुका है। रेफ्रिजरेटर और जो हीट पंप है वो भी टॉपिक डिलीट हो चुका है आपके लिए। रेफ्रिजरेटर टॉपिक वो वैसे ही है, वो डिलीट नहीं किया उन्होंने। रेफ्रिजरेटर पे क्वेश्चन आ सकता है, रेफ्रिजरेटर टॉपिक उन्होंने डिलीट नहीं किया है। ओके, उसके बाद जो डिलीट किया है वो do you know वाला कैपेसिटी वाला जो एक मार्क का क्वेश्चन दे सकता था आपको ऑब्जेक्टिव के लिए, वो उन्होंने कैंसिल किया। उसके बाद सेकंड लॉ जो थर्मोडायनामिक्स का है वो उन्होंने कैंसिल किया है। ओके, जो सेकंड लॉ पूरा पूरा हुआ, जो पूरा सेकंड लॉ है वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है। ओके, सेकंड लॉ जो भी है, जो हमारा थर्मोडायनामिक्स का सेकंड लॉ जो है वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है। उसके बाद जो कैरनोट साइकिल है और कैरनोट इंजन है वो भी उन्होंने पूरी तरह से कैंसिल किया है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। और जो कैरनोट रेफ्रिजरेटर है उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएगा आपको, वो भी पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है पूरा पॉइंट। ओके, तो आपको अगर मुझे थोड़ा डाउट है यहाँ पे, ओके, तो कैरनोट रेफ्रिजरेटर आप पढ़ लेना। ओके, ये टॉपिक आपको पढ़ना है, आप थोड़ा सा पढ़ लेना इसे, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। क्योंकि उन्होंने क्या दिया है, कैरनोट साइकिल को कट किया है उन्होंने। ओके, कैरनोट साइकिल को कट किया है उन्होंने, तो उन्होंने पेज नंबर ही दिया है, बस एक ही पेज नंबर दिया है। और मुझे होप सो लगता है क्योंकि अगर कैरनोट साइकिल ही नहीं है तो कैरनोट रेफ्रिजरेटर भी क्यों टॉपिक रहेगा। ओके, तो लेकिन अगर यहाँ पे डाउट है मुझे तो आप क्या कर सकते हैं, ओके, इस कैरनोट रेफ्रिजरेटर को पढ़ सकते हैं आप अगर पढ़ना चाहते हो तो आप इस कैरनोट रेफ्रिजरेटर को पढ़ सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप पढ़ने के लिए पढ़ सकते हो, वो आपकी मर्जी है, लेकिन मुझे जो लगता है यहाँ से वो टॉपिक यहाँ से डिलीट हो चुका है। ओके, उसके बाद जो हमारे पास है वो डिलीट हुआ, डिलीट जो टॉपिक हुआ है वो स्टीयरिंग साइकिल है। स्टीयरिंग साइकिल पूरी तरह से डिलीट हो चुका है और साथ साथ यहाँ पे चैप्टर खत्म हो जाता है। नेक्स्ट जो चैप्टर हमारा है वो है ऑसिलेशन। वो क्या है हमारे पास, ऑसिलेशन। देखिए ऑसिलेशन में एक ही टॉपिक डिलीट हो चुका है, वो है डैम्पिंग वाला, बाकी सारे टॉपिक और एक ग्राफिकल मेथड वाला, बाकी सारे टॉपिक्स वैसे के वैसे ही है। ये तो आपको बॉक्स बताया था मैंने कि बॉक्स पूरी तरह से एक्टिविटी वाला, सिर्फ do you remember जो है या फिर Remember This वाला जो है वही रहने वाला है। Do you know, use your brain और एक्टिविटी जितने सारे हैं वो सारे कैंसिल हो चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे डिफरेंशियल इक्वेशन जो है वो कैंसिल उन्होंने किया है, बाकी सारा एक्सप्रेशन वो सारा उन्होंने यहाँ पे रखा हुआ है। Can you tell वाला ये कैंसिल हो चुका है, डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन या फिर पीरियोडिक एम्पलीट्यूड का एक्सप्रेशन, सब कुछ वो वैसे के वैसे ही है, उन्होंने कुछ नहीं किया है। बस रेफरेंस साइकिल मेथड है वो उन्होंने डिलीट कर चुकी है। ये निकालने के लिए रेफरेंस साइकिल मेथड यूज करते हैं, प्रोजेक्शन से प्रोजेक्शन डालते हैं, परपेंडिकुलर वाला प्रोजेक्शन डालते हैं और प्रोजेक्शन से हम इसका यूज करते हैं, वो उन्होंने पूरी तरह से डिलीट कर चुका है, वहां पे कुछ भी नहीं। फेज ऑफ SHM आपको है टॉपिक, वो डिलीट नहीं किया उन्होंने। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जो रिपीटेड क्वेश्चन था 2017 तक, वो उन्होंने डिलीट कर चुका है। ग्राफिकल रिप्रेजेंट आपको नहीं है, ओके, ये ग्राफ पर निकालना रहता है तो वो नहीं है। तो यहाँ पे देखिए कंपोजिशन जो वाला टॉपिक है आपको, कंपोजिशन वाला वो टॉपिक है आपको, okay, composition of 2 SHM, okay, ये वाला टॉपिक आपको है, ओके। ये वाला टॉपिक में गलती से यहाँ पे थोड़ा क्रॉस जो है वो नीचे चला गया है, लेकिन ये वाला टॉपिक आपको पूरी तरह से है, ये वाला टॉपिक आपको पूरी तरह से है। यहाँ से कुछ टॉपिक डिलीट हो चुका है आपको, दो एक्स और एक दूसरा x1 और इक्वल टू x2, दो आपको SHM पकड़ने जिसके एम्पलीट्यूड अलग अलग है और जो फेज एंगल है वो अलग अलग है, उसकी वजह से आपको यहाँ पे पकड़ना है और आप इसको क्या कर सकते हैं, आगे जाके डिराइव कर सकते हैं, ओके। तो ये वाला टॉपिक आपको वैसे के वैसे है, वो डिलीट नहीं हो चुका है, बस गलती से वो कट हो चुका है यहाँ से, जो स्केच पेन ले गया था मैं, तो वो स्केच पेन थोड़ा ज्यादा ही नीचे आ चुकी है, तो इसको डिलीट नहीं कर पाए हम, तो इसकी वजह से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि कंपोजिशन वाला आपको टॉपिक है और जो लास्ट का जो रिजल्टेंट वाला है वो भी टॉपिक आपको आ जाएगा। उसके बाद जो हमारे पास है वो डैम्पिंग वाला है, आगे जाके कौन है, डैम्पिंग, तो डैम्पिंग कैंसिल हो चुका है आपको, साथ साथ एक्टिविटी दी गई वो भी कैंसिल हो चुकी है। कोनिकल पेंडुलम और सिंपल पेंडुलम का डिफरेंस है, क्योंकि उन्होंने बोला कि box other than the remember, ये भी बॉक्स आपके लिए कैंसिल हो चुका है डिफरेंस बिटवीन वाला। हो सकता था कि अगर कैंसिल ना हो तो आपके लिए मेजोरिटी हो सकती है कि ये क्वेश्चन आ सकता था, लेकिन अभी आएगा नहीं आपको, ओके। उसके बाद एंगुलर SHM आपके पास वैसे ही है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, ओके। तो ये एंगुलर वाला जो आपके पास है, ये आपको मैग्नेटिक जो मैग्नेटिज्म चैप्टर पढ़ने वाले हैं वहां पे भी आपको ये हेल्प करेगा, वहां पे भी ये टॉपिक आने वाला है, magnetic vibration of uniform magnetic field, okay. ये टॉपिक वहां पे भी आएगा और वहां पे भी आपको हेल्प करेगा, आप रीड कर सकते हो दोनों तरफ। डैम्प्ड ऑसिलेशन पूरी तरह से कट हो चुका है, फ्री ऑसिलेशन, फोर्स ऑसिलेशन भी है, और रेजोनेंस जो टॉपिक है जो समझने में थोड़ा डिफिकल्ट है, उन्होंने वो भी यहाँ से कैंसिल कर चुका है, और ऑसिलेशन जो चैप्टर है वो पूरी तरह से खत्म हो चुका है। उसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास 6th है वो है सुपर पोजिशन ऑफ वेव। तो सुपर पोजिशन ऑफ वेव में उन्होंने ज्यादा कुछ कैंसिल नहीं किया है, बट बहुत सारे टॉपिक्स भी ऐसे बोल सकते हैं कि जो हार्ड हार्ड टॉपिक्स है, रिफ्लेक्शन ऑफ वेव उन्होंने वो कैंसिल किया है, पूरी तरह से कैंसिल किया है, वो एक भी आपको रिफ्लेक्शन नहीं है, ना लॉन्जिट्यूडनल का ना ट्रांसवर्सल का, ओके। उसके बाद आपको जो टॉपिक है रिफ्लेक्शन ऑफ लॉन्जिट्यूडनल वेव वो भी आपको नहीं है। सुपरपोजिशन ऑफ वेव, हाँ वो है आपको, सुपरपोजिशन ऑफ वेव है, ये बॉक्स कैंसिल हो चुका है पूरी तरह से, जो ब्लू कलर में आपको दिया गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये टॉपिक कैंसिल हो चुका है। हाँ, आपको ये सुपरपोजिशन ऑफ वेव जो रिजल्टेंट निकालना है, दो सुपरपोजिशन एम्पलीट्यूड निकालना है, दो सुपरपोजिशन ऑफ वेव का, वो टॉपिक भी है। ये जो टॉपिक है आपको एम्पलीट्यूड वाला जो निकाला था हमने ऑसिलेशन में, और ये टॉपिक दोनों सेम सेम है, ओके, सिमिलरिटीज है। वहां पे फाई लेते हैं, यहाँ पे थीटा लेते हैं, बस यही है, ओके, डिफरेंस दोनों में। नेक्स्ट आपको जो है यहाँ पे स्टेशनरी वेव, वो टॉपिक वैसे के वैसे ही है, लेकिन लास्ट ईयर ये टॉपिक जो था वो पूरा चैप्टर था आपके, लेकिन यहाँ पे उन्होंने चैप्टर के अंदर चैप्टर डाला है, ओके। तो चैप्टर के अंदर चैप्टर है, तो इसको पढ़ना है आपको, इसको पढ़ना है पूरी तरह से, ओके। तो ये जो बॉक्स है ग्रीन वाला वो कैंसिल हो चुका है।
फ्री और फोर्स वाइब्रेशन आपको वैसे के वैसे ही है, वो चेंज नहीं हुआ है। फ्री और फोर्स वाइब्रेशन बहुत सिंपल है। हार्मोनिक और ओवरटोन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसका स्टेशनरी वेव में का, तो ये भी टॉपिक उन्होंने रखा है क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आपको यहाँ पे हार्मोनिक और ओवरटोन पे क्वेश्चंस लास्ट ईयर भी पूछा गया था पाइप पे, ओके, तो इस बार भी हो सकता है कि आपको उसके ऊपर क्वेश्चन आए, तो वो पाइप वाला क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको वो अच्छे से करना है। उसके बाद जो एक्टिविटी दी गई है वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुकी है। यहाँ पे और एक अदर एक्टिविटी थी वो भी पूरी तरह से कैंसिल हो चुकी है। और जो नेक्स्ट टॉपिक था हमारा वो है वाइब्रेशन प्रोड्यूस्ड बाय स्ट्रिंग, वो पूरी तरह से है, ओके। तो यहाँ पे भी हम हार्मोनिक और ओवरटोन निकालते हैं, तो जो लॉज है 3 laws, laws of vibrating string 1 2 3 laws, वो 3 लॉज आपको पूरी तरह से याद करना है, ओके। तो सोनोमीटर का जो एक्सपेरिमेंट है वो पूरा तरह से वैसे ही है, वो चेंज नहीं हुआ है। वेरिएशन ऑफ फर्स्ट लॉ जो हमने 3 लॉज देखे उसके जो वेरिएशन करने के लिए सोनोमीटर का यूज किया गया है वो भी आपको वैसे के वैसे ही है। बीट्स है वो भी आपको जो बीट्स के ऊपर क्वेश्चन आता है रिपीटेडली क्वेश्चन आता है बीट्स के ऊपर, ओके। जो बीट्स निकालने के लिए JEE और IIT के लिए भी इसके ऊपर क्वेश्चन है, ओके। बीट्स के ऊपर क्वेश्चन है, JEE और IIT के लिए भी आपको क्या है बीट्स के ऊपर क्वेश्चन है, JEE और IIT के लिए भी बीट्स के ऊपर क्वेश्चन है, आप ट्राई कर सकते हो वहां से भी, ओके। तो ये अगर आप अच्छे से कर लेते हो thoroughly you can definitely have no doubt about the beats. तो यहाँ से आपको थरोली करना है, ओके। <coughs> सॉरी, बीट्स के बाद जो टॉपिक कैंसिल हो चुका है वो एक्टिविटी, एप्लीकेशन ऑफ बीट वैसे के वैसे ही है। उसके बाद जो टॉपिक है वो है हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड, वो कैंसिल हो चुका है, ओके। कैरेक्टरिस्टिक्स जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, लाउडनेस, ओके, जो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है हमारे पे साउंड के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, लाउडनेस हुआ, उसके बाद पिच हुआ, क्वालिटी ऑफ, ओके, तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो भी टॉपिक यहाँ पे कैंसिल हो चुका है, जितने भी सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। और साथ ही साथ हमारा चैप्टर यहाँ पे क्या होता है, खत्म हो जाता है। और इतने सारे टॉपिक। अब देखिए यहाँ पे सोचने वाली बात है कि अगर यहाँ से थ्योरी टॉपिक वहां पे खत्म हो चुके तो क्या उसके ऊपर थ्योरी क्वेश्चन पूछा जाएगा या फिर न्यूमेरिकल पूछा जाएगा? नहीं, डेफिनेटली नहीं पूछा जाएगा। इसका मतलब ये हुआ वो टॉपिक पूरी तरह से डिलीट हो चुका है आपके लिए। कितनी गुड न्यूज है ये, ओके। तो पूरी तरह से आपको वो टॉपिक खत्म हो चुका है, उसके ऊपर कुछ भी क्वेश्चन नहीं है। उसके बाद है हमारे पास वेव ऑप्टिक्स, ओके। तो वेव ऑप्टिक्स पे जो क्वेश्चन है वो कार्पुस्कल थ्योरी, न्यूटन की कार्पुस्कल थ्योरी, वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुकी है, उसके ऊपर नहीं है। हाँ, वेव नेचर उसके ऊपर क्वेश्चन है, ड्यूल नेचर ऑफ लाइट उसके ऊपर भी टॉपिक है, वो टॉपिक आपको है। लाइट एज अ वेव वो भी टॉपिक आपको है, ओके। ये एक्टिविटी जो दी गई थी do you know वाला था, वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर कुछ भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा ना। ऑब्जेक्टिव हाइजेंस थ्योरी वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वो वैसे ही रहने वाला है। हाइजेंस प्रिंसिपल वो भी टॉपिक वैसे ही है। Plane wave front, okay, spherical wave front वो भी टॉपिक वैसे के वैसे ही है, वो चेंज नहीं हुए, तो वो भी टॉपिक आपको है। Reflection of light by plane वो भी है।
और जो टॉपिक कैंसिल हुआ है reflection of light plane boundary between the two media, वो टॉपिक नया ऐड किया था उन्होंने, वो टॉपिक कैंसिल हो चुका है। इसके ऊपर डेरिवेशन भी आ सकता है, देखिए ये वाला डेरिवेशन आ सकता है आपको, ये प्लेन वेव फ्रंट वाला। ओके, ये आपको रिफ्लेक्शन और पार्शियल रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन वाला, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, वो आपको अच्छे से करना है। ओके, लास्ट ईयर मतलब ब्रेविस्टर लॉ था इसमें, वो टॉपिक था, तो यहाँ पे नहीं है ब्रेविस्टर लॉ आपके। तो पोलराइजेशन टॉपिक है वो भी कैंसिल हो चुका है आपके लिए। पोलराइजेशन पे कोई भी क्वेश्चन आपको पूछा नहीं जाएगा पूरी तरह से। पोलराइजेशन जो भी टॉपिक था, बड़ा वाला टॉपिक है, 3 या 4 पेजेस का टॉपिक है, वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। देखिए ब्रेविस्टर लॉ यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हैं tan theta equal to theta equal to, उसके ऊपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, रिपीटेडली था, लेकिन यहाँ पे वो डिलीट कर चुके हैं, वहाँ पे क्वेश्चन नहीं है। हाँ, इंटरफेरेंस है आपको, इंटरफेरेंस है, डायफ्रैक्शन है, दोनों भी टॉपिक है, उसके ऊपर दोनों में टॉपिक में कोई भी नहीं है। हाइजेंस प्रिंसिपल, वो भी टॉपिक वैसे के वैसे ही है। Remember this के ऊपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है, वो आपको करना है बहुत अच्छे से। ओके, do you know वाला जो टॉपिक है वो यहाँ से कैंसिल हो चुका है, आपको उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ओके, उसके बाद ऑप्टिकल पाथ है, वो नया टॉपिक ऐड किया था उन्होंने, वैसे ही रखा है, to maintain the hardness of the paper, paper का जो हार्डनेस है उसको मेंटेन करने के लिए। डायफ्रैक्शन ऑफ लाइट में भी कोई टॉपिक ज्यादा डिलीट नहीं कर चुका है, बट टेलीस्कोप वाला एक टॉपिक है वो डिलीट कर लिया उन्होंने, टेलीस्कोप वाला। ओके, एक ही टॉपिक है टेलीस्कोप वाला, वो ये इसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। ओके, ये बॉक्स भी 7.1 पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा। टेलीस्कोप वाला रिजोल्विंग पावर वाला है टॉपिक है, और ये रिजोल्विंग पावर ऑफ जो आपको दिया गया है यहाँ पे पूरी तरह से ये वाला। ओके, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, देखिए ये वाला टॉपिक है Rayleigh's creation. Okay, Rayleigh's creation के ऊपर रिपीटेड क्वेश्चन है, तो आपको ये पढ़ना है, गलती से डिलीट हो चुका है वो, जब पढ़ते वक्त मैंने वो जब पढ़ रहा था तब मुझे वो समझ में नहीं आया था किस तरह से, क्योंकि वहां पे बस पेज नंबर दिया गया आपको और थोड़ा प्रिंट आउट मिस्टेक भी था, उसकी वजह से मैं कर नहीं पाया। तो रेलेज क्रिएशन आपके लिए है, रेलेज क्रिएशन आपको पढ़ना है, उसके ऊपर क्वेश्चन आएगा आपको। उसके बाद जो है वो टेलीस्कोप का जो पॉइंट है, वो टेलीस्कोप का पॉइंट यहाँ से डिलीट हो चुका है। ओके, उसके बाद जो है हमारे पास उसके ऊपर क्वेश्चन भी नहीं आएंगे। ओके, जितने सारे टॉपिक्स आपको Solved examples या फिर न्यूमेरिकल हो सकता है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक जो टॉपिक है वहां से कुछ ज्यादा टॉपिक यहाँ पे इन्होंने कैंसिल नहीं किया है। तो देखिए कौन कौन से टॉपिक है। Can you recall वाला वो भी कैंसिल हो चुका है, नहीं वो तो कैंसिल हो चुका है क्योंकि बॉक्स है। एक्सप्रेशन पोटेंशियल एनर्जी वो टॉपिक है आपके लिए, यूनिट ऑफ पोटेंशियल वो भी टॉपिक है, कंसेप्ट ऑफ पोटेंशियल वो भी है, जीरो पोटेंशियल वो भी है। ओके, यहाँ पे electric potential due to point charge वो भी है, वो टॉपिक आपको कैंसिल नहीं किया है। Okay, electric potential due to an electric dipole वो भी है आपके लिए वहां पे सिलेबस में, वो उन्होंने कैंसिल नहीं किया है। उसके बाद कैंसिल किया इक्वी पोटेंशियल। इक्वी पोटेंशियल जो टॉपिक है वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ना थ्योरी ना न्यूमेरिकल ना कुछ भी। ओके, यहाँ पे न्यूमेरिकल दिया गया आपको 8.9, तो वो न्यूमेरिकल आपको नहीं आएगा।
ओके, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा। बाकी सारे टॉपिक्स वैसे के वैसे ही है, उन्होंने उसको हाथ नहीं लगाया, फिर चेंज भी नहीं किया। हाँ, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो conductor, insulator, free charge, boundary charge and inside a conductor. Okay, तो ये सारा टॉपिक जो भी था डिफरेंस आ सकता था आपको, ये या 2 मार्क्स के लिए पूछा जा सकता था, रिपीटेड क्वेश्चन था ये भी, ये आपको यहाँ पे पूरा तरह से कैंसिल हो चुका है, यहाँ पे आपको कुछ भी क्वेश्चन नहीं है। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको ये इस पे क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ये do you know वाला था तो वो तो कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है, उसके ऊपर ना ऑब्जेक्टिव आएगा, ना Solved examples आएगा, सॉरी जो ना आपको थ्योरी क्वेश्चन आएगा, ना न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा। ये पैरेलल कैपेसिटर और सीरीज कैपेसिटर और पैरेलल कैपेसिटर वो दोनों ही है आपको। ओके, दोनों वो, और ये डिस्प्लेसमेंट करंट वो जो नया टॉपिक उन्होंने ऐड किया था सीबीएसई थ्रू, वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। ओके, सिंपल टॉपिक है, कोई हार्ड टॉपिक नहीं था वो, बहुत सिंपल टॉपिक था, उसके ऊपर क्वेश्चन है। वैन डी ग्राफ जनरेटर, उसके ऊपर आपको आ सकता था क्वेश्चन, आ सकता था, वो क्वेश्चन था रिपीट ऐसे बोल सकते हैं आप उसे, तो वो पूरी तरह से यहाँ से कैंसिल हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं है। ओके, मैं आपको PDF दे दूंगा, वहां से आप डिस्क्रिप्शन से सीधा आप PDF download कर सकते हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी में कोई भी टॉपिक आपको यहाँ पे डिलीट नहीं है, करंट इलेक्ट्रिसिटी को स्किप करना नहीं है, बस यहाँ से जो भी आपको do you know और जो टॉपिक है do you know और दूसरा जो टॉपिक है आपको यहाँ पे do you know के साथ साथ जो बॉक्स दिया गया आपको वो टॉपिक आपको नहीं करना है, एक्टिविटी हो या फिर ऑब्जर्व या फिर डिस्कस हो, वो टॉपिक पूरी तरह से नहीं करना है आपको, वो डिलीट करना है। और कुछ यहाँ से टॉपिक डिलीट नहीं किया उन्होंने, करंट इलेक्ट्रिसिटी को वैसे के वैसे ही रखा है उन्होंने, उसको डिलीट नहीं किया है। ओके, तो यहाँ पे गैल्वेनोमीटर हो या फिर फर्स्ट एक्टिविटी है वो उन्होंने डिलीट कर चुके हैं। ओके, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है मैग्नेटिक वाला, मैग्नेटिक में 2-3 टॉपिक ही डिलीट किए उन्होंने। मैक्सिमम सेकंड का पार्ट वैसे ही रखा उन्होंने, क्योंकि थ्योरी पार्ट है, न्यूमेरिकल ज्यादा नहीं है यहाँ पे, कंसेप्चुअल पार्ट है, इसलिए सेकंड पार्ट को बहुत अच्छे से रखा है उन्होंने, डिलीट नहीं किया है। ओके, चलो साइक्लोट्रॉन का है वो टॉपिक उन्होंने डिलीट कर चुका है। उसके बाद साइक्लोट्रॉन एक्सेलरेटर वो भी टॉपिक उन्होंने डिलीट कर चुका है। वो हेलिकल मोशन वो भी टॉपिक उन्होंने डिलीट कर चुका है। बाकी सारे टॉपिक्स वैसे के वैसे ही है और नया टॉपिक ऐड किया था वैसे ही है। आपने ये पढ़ा था 10th class में, वही उसका एप्लीकेशन है। ओके, जो एसी जनरेटर और डीसी जनरेटर पढ़ा था उसी का ही यहाँ पे एप्लीकेशन है। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर वैसे के वैसे ही है। ओके, पिवोटेड टाइप गैल्वेनोमीटर वो भी टॉपिक के वैसे के वैसे ही है। करंट इन स्ट्रेट लाइन वो भी टॉपिक है। Force attraction between two long वो भी टॉपिक है आपको, उन्होंने डिलीट नहीं किया है उसको। यूज your brain वाला टॉपिक डिलीट हो चुका है। जितने भी सारे बॉक्सेस है, do you know, use your brain, can you recall, वो सारे टॉपिक डिलीट कर चुके हैं। My dear students, मुझे तो ऐसे लग रहा है कि आपके लिए बस गोल्डन चांस है ये, गोल्डन चांस, इतना गोल्डन चांस आपको कभी नहीं मिलेगा स्कोर करने के लिए PHYSICS में। इतना सिंपल बनाया उन्होंने PHYSICS को। ओके, डेप्थ मेंटेन करने के लिए उन्होंने कुछ टॉपिक्स वैसे के वैसे ही रखे हैं, कुछ कुछ हार्ड टॉपिक्स है उन्होंने वैसे के वैसे ही रखे। ओके, जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारे पास वो है Magnetic material, okay, torque acting on magnetic material वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है। ओके, उसके बाद जो टॉर्क पूरी तरह से जो डेरिवेशन उसके ऊपर न्यूमेरिकल वो कुछ भी नहीं आएगा आपको वहां से, ना थ्योरी क्वेश्चन ना न्यूमेरिकल वो भी नहीं आएगा आपको। परमेबिलिटी परमिटिविटी वो भी कंसेप्चुअल टॉपिक है, आपको बस थोड़ा सा याद रखना है और कुछ नहीं। डायमैग्नेटिज्म जो है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज मटेरियल के, डायमैग्नेटिज्म पैरामैग्नेटिज्म वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है। फेरोमैग्नेटिज्म वो उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा आपको। ओके, तो ये do you know वाला तो उसके ऊपर पहले से क्वेश्चन नहीं पूरी तरह से वहां पे। और हिस्टरसिस जो नया टॉपिक ऐड किया था, ओके, जो इलेक्ट्रिक करंट के ऊपर डिपेंड करता है हिस्टरसिस जो टॉपिक है, और जो इंजीनियर्स है, ओके, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स है उनके ऊपर ये हिस्टरसिस है, वो टॉपिक उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन यहाँ पे आपको 12th class के लिए नहीं, हिस्टरसिस पूरी तरह से डिलीट हो चुका है। परमानेंट मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट वो भी टॉपिक डिलीट हो चुका है। मैग्नेटिक शेल्डिंग वो भी टॉपिक आपको डिलीट कर चुका है। तो बचेगा दो चार टॉपिक यहाँ पे बच रहे हैं, आपको वही करने हैं। ओके, उसके बाद जो है electromagnetic induction, okay, electromagnetic induction में उन्होंने डेप्थ रखने के लिए बहुत सारे हार्ड टॉपिक्स उन्होंने रखे हैं। कुछ कुछ टॉपिक्स उन्होंने डिलीट कर चुके हैं, लेकिन फिर भी कुछ टॉपिक्स उन्होंने वैसे के वैसे ही रखे हैं। ओके, फ्लक्स वैसे ही है, फ्लक्स को चेंज नहीं किया क्योंकि वही टॉपिक मेन है यहाँ पे। मोटेशनल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स वो भी टॉपिक है आपको यहाँ पे। <coughs> इंड्यूस्ड ईएमएफ वो टॉपिक पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, एक दो पेज वाला। ओके, ये देखिए पूरे दो पेज यहाँ पे कैंसिल हो चुका है। थर्ड पेज भी कैंसिल है। जनरेटर वाला टॉपिक भी पूरी तरह से कैंसिल है, उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं है। बैक ईएमएफ और बैक टॉर्क उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं है। और साथ ही साथ और एक कॉइल वाला टॉपिक है आपके लिए यहाँ पे देखिए, जो मिस आउट कर चुका हूँ शायद मैं यहाँ पे, या फिर नेक्स्ट हो चुका है इसके बाद आ सकता है, या फिर कॉइल वाला जो टॉपिक है वो बैक ईएमएफ और टॉर्क वो भी पूरी तरह से कैंसिल है, उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं है आपको। ओके, चलो आगे मूव करते हैं। अभी आगे जो टॉपिक है हमारे पास इंडक्शन एंड एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, वो टॉपिक वैसे के वैसे ही है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है आपको। ओके, इतने सारा हार्डवर्क लग रहा है मुझे, प्लीज यार एक तो लाइक और आप साथ साथ उसको कमेंट कर सकते हैं आपको कैसे लगा ये पूरी तरह से कैसे लगा। और एक बात है कि अगर आप कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए सीधा एक नया वीडियो लेके आऊंगा। अगर आपको ये टॉपिक पे कोई भी डाउट आता है, कौन सा टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है या फिर कौन टॉपिक डिलीट हो चुका है, ईडी करंट है वो वैसे के वैसे ही है। ओके, सेल्फ इंडक्शन वो भी टॉपिक है आपके लिए। उसके बाद यूनिट ऑफ इंडक्शन वो भी टॉपिक है आपके लिए। इंडक्टेंस ऑफ सॉरी सेलुनॉइड वो भी टॉपिक नया टॉपिक है सेलुनॉइड वाला, वो टॉपिक वैसे के वैसे ही है। Energy stored in the magnetic field वो भी टॉपिक आपको वैसे के वैसे ही है। अब जो एनर्जी डेंसिटी मैग्नेटिक फील्ड है वो टॉपिक पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, उसके ऊपर ना डेरिवेशन है। हाँ, म्यूचुअल इंडक्शन वो टॉपिक आपके लिए है। ओके, उसके बाद अल्टरनेटिव इंडक्शन मेथड वो भी टॉपिक आपके लिए। यूजर ब्रेन का ये टॉपिक था वो टॉपिक डिलीट हो चुका है आपके लिए। ओके, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है आपको, ओके एग्जांपल, वो एग्जांपल आ सकता है आपको, क्वेश्चन तो डिलीट नहीं हो चुका है। कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग वो भी है, ट्रांसफार्मर वो भी है आपको। Okay, step down transformer, step up transformer, वो दोनों टॉपिक आपको वैसे के वैसे ही है, उन्होंने वो डिलीट नहीं कर चुके हैं। अब जो नेक्स्ट आपके पास वो है चैप्टर मैं भी हो सकता है कि आपको समझ में आ रहा है, इस तरीके से मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ओके, चलो एसी सर्किट में generator, AC generator topic, derivation, average और आरएमएस वैल्यूज टॉपिक है आपको। ओके, ये जो कट किया है मैंने वो पीक वैल्यू के लिए कट किया है, आरएमएस वैल्यू और एवरेज वैल्यू वो दोनों टॉपिक आपको है, वो डिलीट नहीं हो चुका है। Difference type of AC circuit वो भी है आपको, वो टॉपिक डिलीट नहीं हो चुका, उसका डेरिवेशन सब कुछ है, एक्टिविटी वो डिलीट हो चुके हैं, उसके सारे डेरिवेशन सारा वो आपको करना है, फेज डायग्राम वो भी करना है, उसके बाद इंडक्टिव रिएक्टेंस वो भी करना है, सीरीज में लगा देंगे तो वो क्या हो जाता है, एसी अप्लाइड वोल्टेज वो भी कैपेसिटर के लिए क्या क्या होता है, लैग रहता है, लीड रहता है, वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से करना है। ओके, अगर हम तीनों को सीरीज में लगाते हैं तो क्या होता है, वो भी टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करना है, वो उसके ऊपर क्वेश्चन है। पावर इन सर्किट है, वो टॉपिक पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, ना डेरिवेशन ना एक्सप्रेशन हो जाए, उसके टाइप्स भी है, वो भी पूरी तरह से डिलीट हो चुके हैं, उसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं आएगा। ओके, और एलसी ऑसिलेटर वो टॉपिक है, थियोरेटिकल टॉपिक है, आपको करना है। इलेक्ट्रिक रेजोनेंस वो भी आपको करना है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है मे बी, क्योंकि ऑब्जेक्टिव सिंपल टॉपिक है। पैरेलल रेजोनेंस सर्किट वो भी टॉपिक है। Sharpness of resonance Q factor वो टॉपिक पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा आपको, ना थ्योरी ना डेरिवेशन ना एमसीक्यू। ओके, ना न्यूमेरिकल आंसर, न्यूमेरिकल का भी क्वेश्चन नहीं आएगा उसके ऊपर। Dual nature of radiation of matter, यहाँ से भी जो फोटो इलेक्ट्रिक है वो ही कैंसिल हो चुका है, एक ही टॉपिक, दो तीन टॉपिक ही है, ज़्यादा टॉपिक नहीं है, थियोरेटिकल टॉपिक है, इसलिए इन्होंने सेकंड में से कोई भी टॉपिक कैंसिल नहीं किया है। ओके, तो आपको बस समझना है थियोरेटिकल टॉपिक ज़्यादा कैंसिल नहीं हुए। हाँ, डेरिवेशन वाले जितने सारे हार्ड टॉपिक थे वो सारे कैंसिल हो चुके हैं। यहाँ पे जो टॉपिक नेक्स्ट है हमारे पास, आपको बस क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है, साथ ही साथ शेयर भी करना है, जो स्टूडेंट्स को पता नहीं है उनको पता चले। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पे दे दूंगा। यहाँ पे 12.4 स्पेशली ये पूरा कैंसिल हो चुका है आपको बॉक्स, उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको लिंक दे दूंगा, आपको वहां से डिलीट करना, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ। ओके, फोटो सेल वो टॉपिक डिलीट हो चुका है पूरी तरह से। डी ब्रॉगलीज हाइपोथेसिस वो टॉपिक है आपको, जो लैम्बडा की वैल्यू आती है वो टॉपिक आपको बहुत अच्छे से करना है, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद डेविएशन जर्मर एक्सपेरिमेंट जो है वो पूरी तरह से है, उसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, आपको करना ही है। ओके, एक्सपेरिमेंट पे क्वेश्चन आता है, ऑब्जेक्टिव या फिर कोई और टॉपिक पे थियोरेटिकल एग्जाम या फिर थियोरेटिकल पे क्वेश्चन भी आ सकता है, वो आपको करना है, उसको छोड़ना नहीं है। Remember this वाला करके जाइए। Structure of atom and nuclear वो भी टॉपिक आपको अच्छे से करना है। यहाँ पे जिगर मार्टसन एक्सपेरिमेंट जो है वो पूरी तरह से कैंसिल हो चुका है, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये भी टॉपिक कैंसिल हो चुका है, इसको कट करने का रहेगा। हाँ, रुदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल वो है आपके लिए, वो कैंसिल नहीं है। एटॉमिक स्पेक्ट्रा वो भी है, यहाँ पे 5 सीरीज 7 सीरीज है ना, 5 series Paschen, Balmer, Lyman. Okay, तो ये सीरीज आपको सारे सीरीज है, बोर्स एटॉमिक मॉडल वो भी है, बोर्स की जो हाइपोथेसिस है वो भी है, रेडिया कैसे निकालते हैं, 3 पोस्टुलेट दिया है बोर्स ने वो भी है, एनर्जी एंड इलेक्ट्रॉन्स जो टॉपिक है वो भी आपको है वैसे के वैसे है। Okay, limitations of Bohr's model वो भी टॉपिक है, और जो डी ब्रोगलीज हाइपोथेसिस है वो भी आपको टॉपिक है, एटॉमिक न्यूक्लियस है वो टॉपिक डिलीट हो चुका है, उसके ऊपर ना क्वेश्चन आएगा थ्योरी ना कुछ आएगा। ओके, उसके बाद न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी वो भी कैंसिल हो चुका है, रेडियो एक्टिव डीके वो भी कैंसिल हो चुका है, अल्फा डीके वो भी कैंसिल हो चुका है, बीटा डीके वो भी कैंसिल हो चुका है, ओके, गामा डीके वो भी कैंसिल हो चुका है। लेकिन आपको यहाँ पे याद रखना है ये लॉ ऑफ, ओके, लॉ जो है वो है, लॉ पूरी तरह से है, लॉ को हमने रखा है, ये कट करते वक्त थोड़ा सा नीचे चला गया था। ओके, बस आपको याद रखना है कि ये नीचे गया था, लेकिन लॉ पूरी तरह से आपको है, पूरी तरह से वो पढ़ना है, पूरी तरह से आपको लॉ पूरी तरह से पढ़ना है। ओके, ये केमिस्ट्री में भी है तो केमिस्ट्री में आपको हेल्प करेगा। न्यूक्लियर एनर्जी पूरी तरह से डिलीट हो, न्यूक्लियर फिजन पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, और चेन रिएक्शन है वो भी पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, न्यूक्लियर फ्यूजन भी पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, और पूरी तरह से ये चैप्टर यहाँ पे खत्म हो जाता है। नेक्स्ट जो चैप्टर है हमारे पास वो है सेमीकंडक्टर, लास्ट चैप्टर है सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर के बस जीनो डायोड है वही टॉपिक कैंसिल हो चुका है, क्योंकि थियोरेटिकल चैप्टर है, थियोरेटिकल चैप्टर रहने की वजह से जीनो डायोड जो है पूरी तरह से, मतलब पूरी तरह से कैंसिल है, जीनो डायोड का ही कैंसिल है, 3-4 पेज, बाकी वैसे के वैसे ही है। बाकी सारा फोटो डायोड हो या फिर दूसरा कोई डायोड हो, है ना, जैसे एडवांटेज ऑफ फोटो डायोड हो, ओके, सोलर सेल हो, उसके बाद PN junction diode हो, ओके, वो जो कुछ भी हो वो वैसे के वैसे ही टॉपिक है। कैरेक्टरिस्टिक, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर का कैरेक्टरिस्टिक आपको करना है अच्छे से। ओके, होप्स है कि आपको पूरी तरह से यहाँ पे जो कटआउट से रिड्यूस सिलेबस है वो समझ में आया होगा, और साथ ही साथ ये भी आशा करता हूँ कि आपने पूरी तरह से देखा होगा <coughs> और शेयर भी किया होगा, सब्सक्राइब भी किया होगा, और बेल आइकन को भी दबाया होगा, और लाइक भी किया होगा, और कमेंट अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट कीजिएगा, ताकि मैं आपकी वो कमेंट पढ़ के आपका सोल्यूशन, आपको जो टॉपिक पे जो हार्डनेस है उस टॉपिक पे मैं सोल्यूशन ला सकूं। और साथ साथ आपको एक बात बतानी है कि आपको कैसे लग रहे हैं मेरे वीडियोस, पसंद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, और कुछ प्रॉब्लम है क्या, कुछ सजेशन देना चाहते हो क्या आप, वो भी देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Stay tuned with Initiation of Physics for more videos. Stay home, stay safe, stay hygiene. आपको बस प्रिकॉशंस लेना है, प्रिकॉशंस लेना है।